जी हाँ नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आरेस न्यूस के एक और नए वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो आज आईपल 2020 का फाइनल मुकाबला खेला जाने वाला है तो उसमें आप सभी को कौन सी प्लेंग जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरे निकल कर आ दिया उनके बारे में बताएंगे जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम जानेंगे वो यह होगी कि आखिरकार आईपल 2020 के फाइनल मुकाबले से पहले रोई शर्मा ने क्या बड़ा बयान दिया है उसके बार लाइक कीजे और वही दोस्तों इस वीडियो का हमने लाइक टारगेट रखाए बस 500 लाइक का तो आप अभी इस वीडियो को जरू लाइक करना और वही अगर आप भी हमारे चैनल आरेस न्यूस पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल की घंटी को भी जर करहना होगा क्योंकि एक खराब दिन पूरे सीजन में किये गए प्रदर्शन की चमक को फीका कर सकता है तो ही इस बात को सर्रैजर सहदराबाद से बहतर कौन समझ सकता है जिन्होंने आइपल 2020 की अंते में स्टेज पर आकर शांदार प्रदर्शन किया और लगातार चार जीते लेकिन प्ले आफ के दूसरे क्वालिफायर मैच में दिली ने बाजी मार ली जबकि मुमेंटम पूरी तरीके से दिली के खिलाफ था और वे लगातार मैच हार रहे थे लेकिन बात वही है कि किर्केट की डॉक आउट स्टेज अक्सर दिल तोड़ देने वाली होती है इस बात को 2019 वर्ड कप की लीग स्टेज की टॉप टीम भारत से बहतर कौन समझ सकता है तो वही जो आज फाइनल मुकाबला खिला जाने वाला है उसमें बुमेंटम, इतिहास, पृतिवा, आदी सब बुमेंटियस के पक्ष में लेकिन जीतेगा वही जो विपक्षी से बहत प्रवेश करने के चलते हो रही है तो वही जो भी अपना गुडगान करा जाएंगे और यदि वो जीते तो सारा जहां उनका होगा तो वही दोस्तों हम आपको बताएं मुमेंटियस ने इस सीजन में तीन मैच अब तक दिल्ली की टीम के साथ खेले और तीनों ही मैचों में युवा सिरेश अयरेंट कंपनी को धूल चटाई है लेकि दोस्तों पुमेटियस के जो भी टीम दिल्ली के सामने अब तक उतरी वो एकदब परफेक्ट टीन की लेकिन आज के इस मुकाबले में हो सकता है कि आप सभी को बड़े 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 बदलाव देखने के लिए क्योंकि पहले क्वालिफायर मैच के दोरान दो बड़े खिलाडी मैच के दोरान ही चोटी लो गएते तो जिसके चलते दिल्ली की टीम को इस चीज का फायदा मिल सकता है पुल मिलाकर बात यह कि आई पेले तीहास की भेथरे इंट टीम के खिलाव जीत के लिए दिल्ली के आज को सर्विसेश्ट प्रेदर्शन आज करना होगा तो आए चलिए जानते हैं कि आखिरकार आज के मुकाबले में आप सभी को कौन से प्लें की लाइवन टीम दिल्ली कैपिटल्स और बुमा इंडियंस की खेलती दिखाई दे सकती है तो दोस्तों पहले हम बात करेंगे दिल्ली कैपिटल्स की टीम के बारे में तो दोस्तों जो दिल्ली की तरफ से मैदान पर आज खिलाडी उतरेंगे उसमें शामिल होंगे जो परिंग करने आएंगे उसमें शामिल होंगे शिकरदवन और मारकस इस पिछले मैच की ही तरह तो वहीं जो मिडल ओर समालेंगे उ जो कि अभी हमने आपको बताई तो अभी बात करें बुम्बई इंडियंस की प्लेंग लावन टीम के बारे में जो बुम्बई की तरफ से खिलाडी खेलते हुए आपको दिखाई देंगे उसमें होंगे रोईष शर्मा और क्वंटेंट डिकॉक जो की ओपनिंग करेंगे वह इंडियंस की तरफ से पापसी कर रहे हैं तो अब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताईए कि आपको क्या लगता है कि आज का मुकाबला इन दोनों में से कौनसी टीम जीतेगी दिली की या फिर बुम्बई इंडियंस की आप अपनी कीमतीरा विचार हमें नीचे कमेंट में जरूर बताईएगा तो यह चलिए बागे बड़तों बात करते हैं दूसरी खबर के बारे में जो दूसरी बड़ी खबर निकल कर आ रहे हैं वो यह है कि आईपल 2020 के फाइनल मुकाबले से पहले रोई शर्मा ने दिया बड़ा बयान जिया दूस्तों पा समय में हुआ है फाइनल मुकाबले की पूर्व संद्या पर बुमीड नेस के कप्तान ने हाला कि इस बात से इंकार नहीं किया कोई भी जीत टीम का आत्मिस्पास बढ़ा देती है आईपल में शांतना रप्रदर्शन करने वाले खेलाडियों में से एक रोई शर्मा ने ये तो मुझे भरुसा है कि हम पाचवा खिताब भी अपनी जोली में डाल सकेंगे तो ही आगे उन्होंने बोला कि टेंट बोल्ट को पहले कोलिफायर में ग्रोईन की मामली चोड़ती लेकिन कप्तान को भरुसा है कि वे टीम के सबसे एहम मैच में उपलब्द रहेंगे तो ऐ ये बागे बड़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में जो अगली बड़ी खबर निकल करा रहे है वो ये हैं अपनी परफेक्ट 11 के साथ रिकॉर्ड पांचवी बार खिताब जीतने का मौका होगा तो वहीं सिरेश ऐयर की कप्तानी में दिल्ली की नजर अपने पहले खिताब पर होगी तो वहीं हम आपको बताएं कि दिल्ली की टीम की तरफ से ओपनर बल्ले बार शिकर धवन ने परफेक्ट 11 से पार पाना होगा क्योंकि बुमबई ने दुबई में मौसम बिल्कुल साथ रहने वाला है जहां पर तापमान 30 डिगरी से लेकर 32 डिगरी तक जाने की संभावना जताई गया है और वहीं दुबई की इस पिस से बल्ले बाजों को काफी जादा मदद मिल सकत सकती है और इस आईपल सीजन में यहां हुए 15 मैचों में पहले बल्ले बाजी करने वाली टीम की जीत का सकसेस रिट 64% रहे तो वहीं दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आईए चलिए नज़र डाल लें आकर 27 मुकाबले खेले गए हैं जहां पर 27 में से 12 मैचों में दिल्ली की टीम ने जीत हासिल करिया और बुंबई की टीम ने 15 मुकाबले जीत हैं तो जिसकी चलते दोस्तों पलड़ा तो बुंबई इंडिन्स की टीम का ज़्यादा पारी पढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है लेकिन जैसा कि हमने देखा संराइसर्स हैजरबाद को जिस तरीके स किसी को भी यकिन नहीं होना चाहिए तो वहीं आईए चलिए बात करते हैं अब एक एक करके इन दोनों ही टीमों के प्लेंग 11 टीम के बारे में कि फैनल में आप सभी को कौनकों से खिलाड़ी खिलते हुए मैदान पर उतर सकते हैं उसमें शामील होंगे कप्तान रोही शर् इतक करें तो गेंदबाज है तो कि में बात करें कि तो गेंदबाज ही में बुम्याइ इंडियंज की तरफ से जस्परीद बुम्रा का नाम आठवे नम मर पर रखा गया सब्सक्राइल करई जिससे की जो आग étगी होंगीव आप सभीको सबसे पहले चैनल पर देखने के लि तब तक के लिए जय हिंद जय भारत